नमस्कार, सभी को स्वागत है मेरे YouTube channel Piyush Mishra 13 पर। और आज हम बात करने वाले हैं Ved Vyas के Mahabharat का जो पैंतीसवां विषय है, शकुनि और दुर्योधन की बातचीत, उसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब बटन के बगल में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कीजिए ताकि हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम पर मिल जाए। और वीडियो अच्छा लगे तो शेयर भी कीजिए आपके फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ ताकि हमारे चैनल ग्रो कर सके। तो चलिए शुरुआत करते हैं। राजसूय यज्ञ जो युधिष्ठिर ने किया वो समाप्त होने के बाद व्यास उनके शिष्य के साथ युधिष्ठिर से विदाई लेने आए और व्यास ने कहा कि युधिष्ठिर, तुम्हारा जो यज्ञ है वो सफल हो गया है और तुम सम्राट होने के बाद कुरुवंश का बहुत उन्नत हुआ है, उन्नति हुआ है। तो युधिष्ठिर ने कहा कि यज्ञ में सिर्फ शिशुपाल हमारा दुविधा करना चाहता था और उसके मृत्यु के बाद हमारा आ, हमें और कोई कुफल नहीं मिलने वाला था। और यही उन्होंने व्यास से व्यास से पूछा। तो व्यास ने कहा कि नहीं, अब के लिए तो नहीं फिलहाल, पर आज से तेरह वर्ष के बाद बहुत क्षत्रिय वंश समाप्त हो जाएँगे और आपके कारण और दुर्योधन के अपराध के कारण, जो आपके अज्ञानता के कारण या आपके अज्ञानता के कारण और दुर्योधन के अपराध के कारण भीम और अर्जुन के हाथ में सब राजाओं का मृत्यु होगा। और आज रात को आप एक स्वप्न देखेंगे और इस सपने में महादेव आ, अपनी जो वृष है यानी नंदी, उसके ऊपर बैठ बैठकर वो एक इंसान का वो सिर सिर पकड़े होंगे और दक, दक्षिण की ओर वो जाते हुए आप देखोगे अपने स्वप्न में। पर इसको देखकर डर मत जाना, क्योंकि संसार में कोई भी जो काल को कोई भी नहीं रोक सकता और ईश्वर आपका मंगल करे। और अब हम जा रहे हैं। और युधिष्ठिर ने अपने भाइयों को बुलाया और व्यास व्यास ने जो कहा उन्होंने उनसे उनको भी कहा। तो उसके बाद युधिष्ठिर ने कहा कि मेरे कारण क्षत्रियों का विनाश होगा, ये काल का निर्देश है और मैं इस संहार का कारण नहीं बनना चाहता। मेरे पक्ष में प्राण त्याग करना ज्यादा उचित है। और अर्जुन ने कहा कि आप, आप मोह के कारण ऐसा बात करें और ऐसा बात मत कीजिए और आप सावधान रहकर राज्य का कल्याण कीजिए। युधिष्ठिर ने प्रतिज्ञा किया कि वो अपने भाइयों या किसी को भी कठोर बात नहीं कहेंगे और प्रजा के सेवा और कल्याण के लिए अपने आप को नियोजित करेंगे और सत्य और धर्म में वो के रास्ते पर वो चलेंगे। और जब दुर्योधन इंद्रप्रस्थ में पांडव के ऐश्वर्य को उन्होंने देखा तो वो ईर्ष्या से जल रहे थे। और एक दिन वो एक बहुत ही सुंदर चट्टान को के ऊपर घूम रहे थे। उन्होंने सोचा, उन्हें लगा कि वहाँ वहाँ पे पानी भरा हुआ है और इसलिए उन्होंने अपने वस्त्र को ऊपर करके वो धीरे धीरे चलने लगे। पर वहाँ पे जब उन्हें पता चला कि वो चट्टान ही था, वहाँ पे पानी नहीं था, तो उन्हें बहुत लज्जित लगा और उन, उनको बहुत लज्जित लगा। और एक दिन ऐसे वो जा रहे थे तो एक पूरी तरह से निर्मल जल में निर्मल निर्मल जल पूरी तरह से दिख रहा था, पर उन्हें लगा कि ये शायद स्थल भाग है और इसलिए उन्होंने बिना संकोच के वो आगे बढ़ने लगा और उनका वस्त्र जो है वो गीला हो गया और इसका, उनका यह अवस्था देखकर भीम अर्जुन हंसने लगे और और कोई जो जो सब वहाँ पे दर्शक थे वो भी हंसने लगे जो सब वहाँ पर मौजूद थे और दुर्योधन और भी लज्जित हो गए। और एक दिन दुर्योधन जा रहे थे और द्वार खुला हुआ है वो उनको पता चला, पर एक पर हुआ यह यह हुआ था कि वो जो द्वार है वो बंद था और इस दुर्योधन को लगा था कि वो खुला है, इसलिए दुर्योधन का जो सिर है वो धक्का सिर के साथ धक्का हो गया वो द्वार, और एक और एक अलग स्थान पे द्वार बंद था। द्वार बंद नहीं था, पर द्वार बंद होने का अनुमान किया दुर्योधन ने और उसको खोलने की चेष्टा जब उन्होंने ज़ोर से की धक्का देने की कोशिश की तो नीचे गिर गए और इसी प्रकार ईर्ष्या से वो जल रहे थे और वो Hastinapur Hastinapur लौटा है शकुनी के साथ। और लौटकर दुर्योधन शकुनी से उन्होंने कहा कि मा, मामा श्री मैं देख रहा हूँ कि अर्जुन अपने प्रताप में पूरे पृथ्वी को जय कर चुका है और इंद्र के सभा के जैसा युधिष्ठिर का सभा यज्ञ समाप्त हो गया और उनका सभा भी उसी प्रकार दिख रहा है और सम्राट पद भी उनको प्राप्त हो गया। और श्री कृष्ण शिशुपाल को सबके सामने उनको निहत किया और किसी ने भी मुँह नहीं खोला और राजा गण भी वेश्य की तरह धन रत्न देकर युधिष्ठिर को सम्मानित किया। ये सब देखकर मैं सो, सोच रहा हूँ कि और ज़्यादा दिन जीवित रहना ठीक नहीं है। चाहे जल में डूब कर हो या अग्नि में जलकर या विष पीकर, मैं अपना जीवन हराने के लिए सोच रहा हूँ और मैंने स्थिर किया है क्योंकि शत्रु का ऐसा उन्नति देखकर किसी व्यक्ति को जीवित रहना उचित नहीं है और पांडव का आश्चर्य देखकर मेरा मन हो रहा है कि पुरुषार्थ का कोई मूल्य नहीं है, जो पूर्व जन्म का फल है वही मिलता है। तो शकुनी ने कहा कि दुर्योधन देखो, पांडवगण पांडवगण जो है मारने के लिए जो भी उपाय कर रहे थे उनका को, उन्हें कुछ फल नहीं मिलने वाला। और भाग्य के कारण वो रक्षा रक्षा पाकर उन्होंने द्रौपदी जैसे पत्नी मिली और द्रुपद के जैसे बंधु मिले और श्री कृष्ण उनके मित्र हैं और उनके पितृ अर्जित धन के का जो छोटा भाग है वो लाभ करके अपने पराक्रम द्वारा ऐश्वर्य के अधिकारी हुए हैं और अर्जुन जो है वो अग्नि को संतुष्ट करके गांडीव धनु और अक्षय तूणीर प्राप्त किए हैं। और मय दानव को श्री कृष्ण और अर्जुन रक्षा करने के कारण उन्होंने युधिष्ठिर को एक विशाल भवन निर्माण करके दिया। ये सब पांडव के स्वचेष्टा में अर्जित है और इसलिए तुम्हें दुख या ईर्ष्या करने उचित नहीं है और तुम असह्य नहीं हो। तुम्हारे पास महावीर द्रोण, अश्वत्थामा, कृपाचार्य, कर्ण, राजा सोमदत्त और तुम्हारे भाईगण भी है और इनके सहायता से तुम पूरा पृथ्वी को जय जय कर सकते हो। और शकुनी के इस बात पर दुर्योधन उत्साहित होकर उत्साहित होकर कहा कहे कि मामा से आप ठीक कह रहे हैं और ये सब महारथी के सहायता से मैं पांडव के ऊपर आक्रमण कर सकता हूँ क्योंकि वो हमारे परम शत्रु है। शकुन ने कहा कि तुम एक काम करो तुम युधिष्ठिर को जो आसानी से हराने का उपाय मैं जानता हूँ, वो है उन्हें पशा खेल, यानी शतरंज के खेल में उनको निमंत्रण करो। और युधिष्ठिर जुआ, उनको जुआ खेलना बहुत अच्छा लगता है और वो अच्छे से खेलना नहीं जानते, पर फिर भी वो जो भी उन्हें बुलाते हैं, वो खेलने बैठ जाते हैं। और जुआ खेल में इस संसार में मेरे समान कोई भी खिलाड़ी नहीं है और इसलिए तुम युधिष्ठिर को धृतराष्ट्र के द्वारा एक निमंत्रण भेजो। और आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और शेयर भी कीजिए आपके फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ, ताकि हमारे चैनल ग्रो कर सके। और आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार।